Hello everyone, welcome back to NETJRF Solutionist. मैं अभिषेक कुमार झा। इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए ये वाली वीडियो। देखो, इसमें मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी यानी कि BHU में जो PhD और mphil का नोटिफिकेशन आया हुआ है, कौन से कैटेगरी में Apply करना सही रहेगा, यानी क्या आपको RET में Apply करना चाहिए या सिर्फ आपको RET Exempted Category में Apply करना चाहिए। Which category suits on you. देखो, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि ये कैटेगरी जो है ये अलग-अलग है, अलग-अलग तरीके के कैंडिडेट्स के लिए है। यानी इसमें कोई नेट क्वालिफाइड है, कोई जेआरएफ क्वालिफाइड है, तो उसको किस में Apply करना चाहिए। और अगर किसी का भी कुछ भी क्लियर नहीं है अभी तक तो क्या वो Apply कर सकता है? सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये है। मैंने देखा आप लोगों के मैसेजेस, मैं मैसेज देख रहा था, अ, इसमें आप लोगों ने पूछा है कि सर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं आप लोग के माइंड में, वो सारी बातें मैं आप लोग को बताऊंगा। बट बिफोर that, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे इस चैनल की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचते रहें। सो एवरीवन, क्या है RET और RET Exempted Category, इन दोनों ही चीज़ों के बारे में आपको सबसे पहले मैं बताऊंगा। ठीक है, ये एडमिशन आया हुआ है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में mphil PhD के लिए। इसे मैं एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मानता हूं इस वक्त के जितने भी स्टूडेंट हैं। चलिए आपको मैं बताता हूं क्या बेसिक डिफरेंस है इन दोनों में ही। सबसे पहले तो देखो, जब भी आप जाओगे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे तो आपको जो RET है, रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट है, वो कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। देखो, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी दो बार एप्लीकेशन निकालती है PhD के लिए। PhD में अगर आपको एडमिशन लेना है तो एक बार तो एप्लीकेशन निकलता है जुलाई में, ठीक है, और दूसरी बार एप्लीकेशन निकलता है फरवरी में। ये फरवरी वाला एप्लीकेशन है जो अभी आप देख रहे हो। लेकिन चूंकि 2020 में कोविड नाइन्टीन के कारण कंप्लीट लॉकडाउन था और इसलिए जितने भी एकेडमिक, अ, जो, अ, सेशंस थे वो पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो गए थे। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ने अपने 2020 का जो सेशन था वो पूरी तरीके से खाली रखा और अब जाकर के ये एप्लीकेशन निकले हैं 2021 में। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि 2020 लिखा हुआ है और हम ढूंढ रहे हैं 2020 का नोटिफिकेशन। तो आपको मैं बता दूं, ये कोई भी जो नोटिफिकेशन है ये 2021 का नहीं है। 2021 का नोटिफिकेशन अभी आएगा जो जुलाई में होता है, और RET Exempted का आ चुका है 2021 का। ठीक है, तो आपके पास दो एप्लीकेशन है, एक तो है RET का है आपके पास Apply करने के लिए, दूसरा है आपके पास जो RET Exempted Category है इसका है Apply करने के लिए। यानी दो कैटेगरीज हैं आपके पास इस यूनिवर्सिटी में Apply करने का, यानी दो चांस है, दो मौका है। तो फटाफट आपको बताता हूँ क्या है RET और क्यों इतना इंपॉर्टेंट है ये BHU में एडमिशन के लिए। देखो, जो RET है यानी कि रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट है, ये यूनिवर्सिटी अपने बिहाफ पे एडमिशन कराती है एंट्रेंस बेस्ड। अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको एक कॉमन एंट्रेंस से होकर के गुजरना पड़ेगा। कॉमन एंट्रेंस होगा आपके कंसर्न सब्जेक्ट में, समझ रहे हो आप, आपका कंसर्न सब्जेक्ट है उसमें होगा। अब इसमें वो एप्लीकेंट Apply कर सकते हैं जिनका ना तो नेट हुआ है अभी तक, ना ही उनका जेआरएफ हुआ है। आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि मेरा तो कुछ भी नहीं क्लियर है, ना यूजीसी का ना सीएसआईआर का, तो क्या हम Apply कर सकते हैं? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन रहा होगा। यस, बिल्कुल आप Apply कर सकते हैं। यही तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, मैं बार-बार कह रहा हूँ कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आपको मंथली स्टाइपेंड देता है, जस्ट लाइक फेलोशिप। ये मंथली स्टाइपेंड जो है वो 8 से लेकर के 10,000 तक रुपीस आपको यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है। अगर आपने सिर्फ सिंपल आपने मास्टर्स किया हुआ है तो इस मास्टर्स के बेस पे आपको इतने स्टाइपेंड पर मंथ मिलने वाले हैं। अगर आप रिसर्च क्वालिफाई कर लेते हैं, ये एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई कर लेते हैं, इंटरव्यू क्वालिफाई कर लेते हैं और आपका एडमिशन हो जाता है तो यानी सिर्फ मास्टर्स के बेस पे आपको एडमिशन मिलेगा RET, ये जो है कैटेगरी RET यानी कि रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट में। अब ऐसे भी बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जिनका नेट और जेआरएफ भी क्लियर है और उनको क्या करना है, एडमिशन लेना है। तो जब जिनका नेट और जेआरएफ क्लियर होता है उन सभी स्टूडेंट को सिर्फ और सिर्फ RET Exempted Category में Apply करना है। लेकिन आपके पास एक मौका और है, आप सीधा इंटरव्यू में डायरेक्ट जाकर के बैठ सकते हैं through this RET exempted category. Exempted का क्या मतलब है कि वो एग्जाम जो बाकियों के लिए है लेकिन आपके लिए नहीं है। आपके लिए किसके लिए नहीं? जिनका नेट और जेआरएफ क्लियर है। क्योंकि अगर आपने नेट और जेआरएफ क्वालिफाई कर लिया है तो आप डायरेक्टली अपना सिनॉप्सिस या फिर रिसर्च प्रपोजल लेकर के जा सकते हैं इंटरव्यू वाले दिन। अब मजे की बात यह है कि जब आप RET Exempted हैं और एक स्टूडेंट जो RET एंट्रेंस टेस्ट को क्वालिफाई करके आया है, सेम डे उसी डिपार्टमेंट में आपका इंटरव्यू होगा एक साथ। सिलेक्शन डे एक ही होगा। ये सिर्फ एक क्राइटेरिया है जिसमें एक स्टूडेंट जो नेट क्वालिफाई नहीं है, दूसरा स्टूडेंट जो नेट क्वालिफाई है, उस उन दोनों के लिए अपॉर्चुनिटी बनाई गई है यहाँ पर।
ठीक है, तो ये जो आप देख रहे हो, ये मौका जो आपको मिला है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं आपको बता दूं इस बार 2020 की सीट प्लस 2021 की सीट, दोनों सीट को मर्ज कर दिया गया है। और इस तरीके से जहां पहले दो या चार सीट आती थी डिपार्टमेंट में, अभी वो बढ़ करके 20 से 30 सीट हो गई हैं, यानी कि बहुत सारी वैकेंसी है इस बार। तो अगर आप इस बार अभी मास्टर्स के फाइनल ईयर में हैं और आप एग्जाम में अपीयर होना चाहते हैं तो आप Apply कर लीजिए। फाइनल ईयर में जो स्टूडेंट है सिर्फ वही करेंगे, ठीक है। अगर आपका फाइनल ईयर यानी कि आपका जुलाई में जाकर के रिजल्ट आ जाता है तो आप RET Exempted Category में क्वालिफाई यानी कि Apply करिए, और या अगर आपका नेट है सिर्फ तो भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको मैं बता रहा हूँ वो ये है कि आप में से कोई भी स्टूडेंट अगर चाहें तो आप RET Exempted Category में भी Apply कर सकते हैं और आप इस रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट को भी Apply कर सकते हैं। इससे दो फायदे होंगे। एक तो अगर आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्रैक करके जाते हो डिपार्टमेंट में इंटरव्यू के लिए तो उसका एक अलग इंप्रेशन बनता है। मैंने ये रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई किया था और मैं उस वक्त नेट भी क्वालिफाई था जब मैंने Apply किया था, तो मैंने दोनों के लिए Apply किया था। तो आप अगर दोनों के लिए जाते हो तो दोनों की जो मेरिट लिस्ट है वो अलग-अलग बनती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसकी सीट अलग है और इनकी सीट अलग है। अगर मान लीजिए RET Exempted में टोटल टेन सीट हैं और उसके बाद RET रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट में टोटल टेन सीट हैं, तो आप इन दोनों यानी कि ट्वेंटी सीट के लिए एप्लीकेबल रहोगे, यानी आपके पास फिफ्टी फिफ्टी चांस है कि आप जाकर के यहाँ पर भी सिलेक्ट हो सकते हैं और आप यहाँ पर भी सिलेक्ट हो सकते हैं। बट do remember, इन दोनों के लिए ही आपका एक सिंगल ही इंटरव्यू होगा, अलग-अलग इंटरव्यू नहीं होगा। और आपको सिंगल ही सिनॉप्सिस लेकर के जाना है। जैसा कि मैंने कहा कि ये सेम डे ही होगा इसका इंटरव्यू, किसी अलग दिन नहीं होगा, ठीक है। मैंने दिया हुआ है, मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोग को बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर ज-, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ये है कि ये जो यूनिवर्सिटी है वो आपको आपके सब्जेक्ट के साथ-साथ, जैसे मान लीजिए आपका सब्जेक्ट है Geography, ठीक है, जो कि मैं पढ़ाता हूँ Unacademy पे, प्लस कोर्सेज में, फ्री कोर्सेज में और इस चैनल पे भी पढ़ाता हूँ। अब अगर मान लीजिए आपका सब्जेक्ट है Geography, तो आप अपने इस कंसर्न डिपार्टमेंट में भी जा सकते हैं। कहाँ जा सकते हैं? आप इस कंसर्न डिपार्टमेंट में भी जा सकते हैं इंटरव्यू के लिए, एक ही, ठीक है, कंसर्न डिपार्टमेंट में भी आप जा सकते हैं। दूसरा, आप इससे रिलेटेड जो अलाइड सब्जेक्ट हैं आप वहां पर भी जा सकते हो।
सब्जेक्ट इन द सेंस जो कंप्लीट लिस्ट प्रोवाइड की है BHU ने, वो लिस्ट मैं आपको अभी दिखाऊँगा। फिर मैं अभी बताता हूँ आप लोगों की सीट्स वगैरह कितनी आई हैं। ये वाला जो कंफ्यूजन था आई होप आप लोगों का क्लियर हो गया होगा, ठीक है। आप मुझे Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं अभिषेक कुमार झा के नाम से, मैं वहां पर भी पढ़ा रहा हूँ। प्ले स्टोर से Unacademy आप डाउनलोड करिए, मुझे वहां पर फॉलो करिए। तो अभी मैं आपको ले चलता हूँ सीधे सीट वाले लिस्ट पे, जहां पर कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है। देखो ये है सीट डिसिप्लिन वाइज, यानी कि कितने प्रोग्राम्स हैं उनमें कितने कितने सीट्स हैं डिपार्टमेंट वाइज, सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपको अभी मैं देने वाला हूँ। देखो सबसे पहले हम शुरू करते हैं फैकल्टी ऑफ आर्ट्स से। फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं, राइट। डिपार्टमेंट आप देख रहे हैं यहाँ, देखो अरबिक है, बंगाली है, फ्रेंच है, हिस्ट्री ऑफ आर्ट है, टूरिज्म है, नेपाली है, तमिल है, रशियन, चाइनीज है, कन्नड़ है। इसके अलावा लाइब्रेरी एंड साइंस है, Geography है, होम साइंस है, मैथमेटिक्स है, स्टैटिस्टिक्स है, मराठी, तेलुगु, ये सभी क्या है, हिंदी, फिलोसफी, हिस्ट्री हो गया, बुद्धिस्ट स्टडी हो गया, लिंग्विस्टिक, संस्कृत, ये सभी हैं। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखना, यहाँ पर जो एडमिशन के लिए, ठीक है, यहाँ पर एडमिशन के लिए जो सीट अलॉट की गई है वो RET कैटेगरी के लिए अलग है और RET Exempted Category के अलग है। इसीलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूं कि आप दोनों में ही Apply कर सकते हो। बहुत सारे यूट्यूब चैनल मिलेंगे जो आपको बताएंगे कि सीट आई हुई है, लेकिन वो आपको ये नहीं बताएंगे कि Apply किस किस में करना चाहिए। अगर आपको समझ में आ रहा हो तो ठीक है, आपको दोनों में Apply करना है, ठीक है। क्या होगा, आपके पाँच सौ रुपये ज़्यादा लगेंगे, यही तो होगा ना, लेकिन आपके पास दो मौके आएंगे, आप दो अलग-अलग कैटेगरी में सेलेक्ट होने का मौका आपको मिलेगा। मान लीजिए अगर आपका RET कैटेगरी में सिलेक्शन नहीं हुआ तो आपका RET Exempted में हो जाएगा, लेकिन अगर आपका RET Exempted में नहीं हुआ तो आपका RET में हो जाएगा। देखने वाली बात ये है। अब सबसे ज़रूरी बात ये है कि आपको करना किस में है Apply. तो देखो सबसे पहले आप एक काम करिए, सबसे पहले आप ये चेक कर लीजिए कि आपके इस कंसर्न डिपार्टमेंट में सब्जेक्ट में आपके लिए RET में और RET Exempted जो कैटेगरी है कितनी सीट आई है, पहले ये कंफर्म कर लो। जैसे मान लो ये अरबिक है, यहाँ पर RET कैटेगरी में छह सीट हैं, यानी कोई भी स्टूडेंट छह सीट के लिए एलिजिबल हो सकता है, उसमें Apply कर सकता है। उसके अलावा RET Exempted में भी यहाँ पर फाइव सीट हैं, यानी कि six plus five is equal to eleven seat के लिए आप Apply कर सकते हैं, मतलब दोनों कैटेगरी के लिए आप कर सकते हो Apply. अगर आपने सिर्फ RET के लिए किया, अगर आप एंट्रेंस भरते हैं, मतलब एंट्रेंस में आप जाते हो तो आपको एग्जाम क्लियर करना है। जैसे अब मान लो किसी का नेट नहीं है तो वो Apply नहीं कर पाएगा, जिसका नेट नहीं है वो RET Exempted Apply नहीं कर सकता, लेकिन जो RET Exempted है वो दोनों में Apply कर सकता है। इससे आपके सिलेक्शन होने के चांसेस 200% हो जाते हैं। ऐसे ही Geography सब्जेक्ट है, Geography के स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल मैं बताना चाहूंगा यहाँ पर।
Geography सब्जेक्ट में आपके पास RET एग्जाम्प्टेड की सीट आई हुई है। 2016 के बाद से कभी भी यहाँ पर रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट नहीं हुआ है। इसके बाद से Geography डिपार्टमेंट में रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट को लेना बंद कर दिया, सीट निकालनी बंद कर दी, इसलिए यहाँ पर शून्य है, जीरो है, ठीक है। जबकि रिसर्च एंट्रेंस में आप देख रहे हो आपके पास टोटल 31 सीट हैं। जहां तक मैं समझता हूं कि इस डिपार्टमेंट के हिस्ट्री में मेरे जानते हुए इतनी सीट आज तक कभी नहीं आई। तो ये आप लोगों के लिए सबसे गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। 31 सीट है, ठीक है। इतने सीट के लिए आपका एंट्रेंस नहीं होगा, आपको होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ नेट या फिर जेआरएफ होना चाहिए आपका, चाहे वो यूजीसी का हो चाहे वो सीएसआईआर का हो, किसी का भी हो चलेगा। सीएसआईआर का होगा तो प्राथमिकता ज़्यादा मिलेगी, मैं सब कुछ वही बता रहा हूँ जो मैं मुझे पता है। अगर आपका ugc net का है तो प्राथमिकता थोड़ी कम मिलेगी, लेकिन ऐसा कोई एक या दो स्टूडेंट होता है वो सीएसआईआर का आता है, ठीक है। तो Geography की टोटल सीट कितनी है, 31 सीट है। इसके अलावा देखो आप स्टैटिस्टिक्स की, मैथ्स की सीट यहाँ पर देखो, मैथ्स में आपको एग्जाम्प्टेड का भी है और RET का भी एक सीट आया हुआ है। जबकि स्टैटिस्टिक्स में देखो 9 सीट है, एंट्रेंस बेस्ड है, और एग्जाम्प्टेड में 11 सीट है, यानी टोटल, टोटल कितना सीट हो गया, 20 सीट हो गया। तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है। ये अपॉर्चुनिटी बेसिकली अगर देखा जाए तो इसके बाद नहीं मिलेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। इतनी सीट BHU में कभी नहीं आती है, ठीक है। ऐसे ही है ना, ancient Indian history and archaeology है यहाँ पर, culture and archaeology, 20 seat, 27 seat यहाँ पर आई हुई है, जबकि संस्कृत में 20 सीट आया हुआ है। ऐसे ही आप यहाँ पर देख लो, जर्नलिज्म के लिए 4 सीट है, फिलॉसफी के लिए 19 सीट है, हिंदी के लिए इस बार कोई सीट नहीं आई है। इसी तरीके से आप नीचे आएंगे, विजुअल आर्ट में आएंगे तो अलग-अलग पेंटिंग वगैरह के लिए, अप्लाइड आर्ट के लिए, है ना, इन सब के लिए सीट अलग-अलग देख रहे हो आप। एजुकेशन के लिए सीट आया हुआ है, 12 सीट आई है एग्जाम्प्टेड में और 8 सीट आई हुई है रेड कैटेगरी में। जबकि लॉ वगैरह में देखिए 7 सीट यहाँ पर 7 7 14 हो गया और यहाँ पर 3 3 6 हो गए। इसके अलावा मैनेजमेंट स्टडी में आपके पास टोटल 15 सीट आए हुए भी Exempted Category से आए हुए हैं। सोशल साइंस में अगर आप जाएंगे तो इकोनॉमिक डिपार्टमेंट में देखिए 17 RET के थ्रू है, जबकि 6 जो है Exempted Category के थ्रू है। हिस्ट्री में 32 सीट आई हुई है एग्जाम्प्टेड में, यानी अगर आपका नेट है, जेआरएफ है तो आप Apply करिए और 32 सीट में आपका सिलेक्शन हो ही जाना है। पॉलिटिकल साइंस में 24 सीट आई हुई है, वो भी एंट्रेंस में, आ, ये Exempted Category में है। इसके अलावा सोशियोलॉजी में 30 सीट आई हुई, इतनी इतनी सीट आज तक कभी नहीं आई। साइकोलॉजी में 12 सीट है यहाँ पर आपके पास। इसके अलावा आप देखो तो कॉमर्स में, कॉमर्स में टोटल 30 सीट आई हुई है, 30 है रेड कैटेगरी में, सॉरी 10 है रेड कैटेगरी में और 20 है RET Exempted Category में। इसके अलावा आप देखो यहाँ पर ये बाकी हैं परफॉर्मिंग आर्ट्स में, परफॉर्मिंग आर्ट्स में छोटा डिपार्टमेंट है तो कम सीट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। वहीं ये है संस्कृत विद्या धर्म धर्म विज्ञान। यहाँ पर आप देखोगे इसमें जो सीट्स हैं काफ़ी कम है, दो चार सीट्स आई हुई हैं, ये एलाइड सब्जेक्ट में आ जाएगा। फैकल्टी ऑफ साइंस में आप देख रहे हो कितनी सीट है, फिजिक्स में, फिजिक्स में थर्टी सीट आई हुई है RET Exempted की और सेवेंटी सीट आई हुई है RET कैटेगरी से। ओ माय गॉड, 120 सीट आया हुआ है RET Exempted Category से और 20 सीट आया हुआ है RET कैटेगरी में केमिस्ट्री में। इतनी सीट तो आज तक कभी नहीं आई। ये दो डिपार्टमेंट में सीट बहुत ज़्यादा आता है, लेकिन इस बार तो कुछ ज़्यादा ही निकला हुआ है, ठीक है। इसके अलावा 12 सीट है बायोकेमिस्ट्री में, जियोफिजिक्स में 21 सीट है, इसके अलावा 8 और सीट है RET में। साइकोलॉजी में देखिए 12 सीट है एग्जाम्प्टेड में, Geography में वही इकतीस सीट मैंने जो आपको बताया था, तो ये Geography वहाँ पर साइंस में भी आता है और आर्ट्स में भी आता है। तो टोटल सीट कितनी है, 31 ही है। 31, 31 प्लस मत कर लेना, ठीक है। जियोलॉजी में भी आप देखो यहाँ पर 21 सीट है। तो ये सारे सीट्स वगैरह हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। सीट्स मैं एक बार आपको थोड़ा स्लो मोशन में करके दिखा देता हूँ, आप अपने सब्जेक्ट्स को फाइंड आउट कर लेना। देखिए आयुर्वेद में आप अपने अलाइड सब्जेक्ट के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं, Geography के स्टूडेंट यहाँ पर भी Apply कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ये सारे देख रहे हो आप, छः छः सीट है। अलाइड सब्जेक्ट में ये लोग अलग से लेते हैं एडमिशन। तो आप एक बार जब इसका पूरा कंप्लीट चेक करना आप लोग, तो पूरा अच्छे से एक बार देख लेना, ठीक है। तो जैसे Geography का 31 सीट वहां पर हो गया, अलाइड सब्जेक्ट में आपको एडमिशन मिल जाएगा। इसके अलावा मैं बताना भूल गया, एक और सब्जेक्ट यहाँ पर होता है आर्ट्स में ही, मैं आपको बता दूं, आर्ट्स में ही भोजपुरी एवं जनपदीय अध्ययन, भोजपुरी एवं जनपदीय अध्ययन में भी Geography अदर किसी भी सब्जेक्ट के स्टूडेंट एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पर अलाइड सब्जेक्ट चलता है। तो RET Exempted में आप चाहें तो कैटेगरी रेट, RET में 5 सीट है और RET Exempted में 5 सीट है, टोटल 10 सीट है। तो यहाँ पर भी एडमिशन हो सकता है। सीट बहुत आया है आपके पास, इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी कभी नहीं मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा। इसके अलावा mphil के लिए यहाँ पर इंटीग्रेटेड mphil PhD है सस्टेनेबल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में, यहाँ पर टोटल 10 सीट आई हुई है। जबकि सबअल्टर्न स्टडीज में सोशल साइंसेज में mphil की सीट है, इसमें 20 सीट आई हुई है, यहाँ से आप mphil कर सकते हैं। सबअल्टर्न स्टडीज अलाइड में आता है, आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं किसी भी सब्जेक्ट के अगर आप हैं तो, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि क्वेश्चन कितने होंगे, पेपर कितने होंगे, ये सारी चीजें जो है वो मैं आपको बता देता हूँ फटाफट। एडमिशन कैसे होगा, सबसे पहले तो देखिए आपको एडमिशन के लिए जो RET के लिए माना गया है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स RET के लिए वो होगा 220 मार्क्स और RET Exempted Category में 75 मार्क्स होने चाहिए फॉर the PhD admission. अभी जो RET Exempted Category है इसमें भी दो तरीके से आपका मूल्यांकन किया जाएगा। एक तो आपका एकेडमिक रिकॉर्ड, ठीक है, आपका एपीआई इंडेक्स चेक किया जाएगा। एपीआई इंडेक्स में क्या होता है, एपीआई इंडेक्स में आपका टेंथ का, ठीक है, ट्वेल्थ का, आपके ग्रेजुएशन का, ठीक है, आपके मास्टर्स का, इन सभी का एक स्कोर बनता है। और इसका जो एक स्कोर बनेगा प्लस आपके इंटरव्यू का जो स्कोर बनेगा, इन सभी चीज़ों से आपकी टोटल मार्किंग की जाएगी। इसमें जितना आपका मार्क्स आएगा, इसमें जितना मार्क्स आएगा, वो सारी चीज़ें ऐड करके 75 मार्क्स कैटेगरी आपका होना चाहिए। इसके अलावा देखिए मिनिमम आपको 35% लाना है टेस्ट ए में अगर आप RET कैटेगरी में कर रहे हो Apply तो, ठीक है। जबकि यहाँ पर आपको नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी टेस्ट में, सबसे इंपॉर्टेंट ये है। तो नेगेटिव मार्किंग के लिए तैयार रहिए आप लोग। इसकी जो फीस रखी गई है, ठीक है, वो है एट हंड्रेड रुपीज़ है जनरल कैटेगरी के लिए और S C S T P W D के लिए फोर हंड्रेड। जनरल में ओबीसी भी देखो, इसमें अदर लिखा हुआ, कहीं जनरल नहीं लिखा हुआ है, मतलब जनरल और ओबीसी सभी लोग को देना है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को भी एट हंड्रेड रुपीज़ देने हैं, बाकी सबको यहाँ पर फोर हंड्रेड रुपीज़ देने हैं, ठीक है। पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हैं, कोई भी तरीका है। अब यहाँ पर देखो ऑनलाइन पेमेंट के बाद आप अपना एक स्लिप ज़रूर प्रिंट आउट करके निकाल लेना, क्योंकि जब आप जाते हैं इंटरव्यू में तो वहाँ पे काम पड़ता है, उसकी ज़रूरत पड़ती है। ये ऑनलाइन बेस्ड एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। आप अपने सिटी को देख लीजिए कि आपका कौन से स्टेट में है और कौन कौन से सिटीज़ यहाँ पर हैं, सारा यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो सारी इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में दी हुई है। आई होप आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर होंगी। अगर क्लियर नहीं है, ये डेट्स था जो मैंने आप लोग को बताया, एक फरवरी से है और लास्ट डेट है इसकी 22 फरवरी है, और एग्जाम जो एंट्रेंस का होगा वो 19 को होगा, यानी कि 19 मार्च को होगा। बाकी सारी चीज़ें जो है मैंने मेंशन कर दी थी। आई होप आप लोग को ये सारी ही चीज़ें क्लियर होंगी। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पे आप मेरा नाम अभिषेक कुमार झा सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मेरी लगातार फ्री क्लासेस चल रही हैं, मैं Paper -1 के क्लासेस भी ले रहा हूँ, फ्री क्लासेस ले रहा हूँ। 15 फरवरी से स्टार्ट हो रही हैं Paper -1 की, जबकि Geography की क्लासेस चल रही हैं लगातार, होर क्रक्स ऑफ Geography और topics you can't miss in Geography, ठीक है। इतनी सारी बातें थी, आई होप आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कुछ भी अगर अभी क्लियर नहीं हो पाया है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा कि उसके ऊपर भी वीडियो बना सकूं। Thank you so much everyone, take care, bye bye.